असलाम अलेकुम एब्रिवाँ इस उसमा और वेल्कम बैक टू माई चैनल सिल्की हेर ना होना, हेर में शाइनिग ना होना, उसमें स्मूधनिस ना होना उसका एक बहुत बड़ा वज़ा है वो है डैंडर। सबसे पहले तो आपके बालों को रिपेर करने के लिए, पहला काम हमें करना होगा कि आपके डैंडर। को रिमूव करना होगा अच्छी तरीके से after that, जब आपकी डैंडर। कमप्लीटली चली जाए जाए रिमूव हो जाए तब आपका जो hair है वो repair होना शुरू होगा इसमें बहुत जादा ध्यान देरे वाली बात ये है कि आपको dandruff होती कैसे है dandruff के एक reason नहीं बल्कि बहुत सारे reasons है सबसे पहले तो आपकी जिस scalp है उसे अच्छी तरीके से clean ना करना अगर आपके scalp में पसीने रह जाते हैं उसे अच्छी तरीके से remove नहीं करते तो आपको dandruff होती है pollution के वज़े से या फिर weather जब change होता है उसके वज़े से आपको dandruff face करना पड़ता है जिस तरीके से हम खाना खाते हैं उसी तरीके से बालू को भी खाना देना बहुत important होता है और उसका खाना सबसे बेस्ट यह है कि आप अपने बालू में week में two days oiling करें कई बार आपने सुना होगा कि जब आप tension लेते हो तो आपको hair fall की problem होती है सिर्फ hair fall की ही नहीं बल्कि आप tension लेते हो ना तो आपको dandruff जैसे यह problem को face करना पड़ सकता है और इसे लिए आज मैं इन सारे problems को देखते हुए एक remedy लेकर आई हूँ जिससे कि आपके hair fall भी रुकेंगे आपको shining hair भी मिलेगी, smooth hair मिलेगी, साथ ही साथ आपके जो dandruff है वो भी remove होंगे इन्शाला तो यहाँ मेरी first ingredient है lemon juice जो की आपको easily आपकी kitchen में available मिलेगा lemon में vitamin C बहुत ज़दा high amount में होने के वज़े से यह collagen production को boost करता है इसमें other nutrients होने के वज़े से आपके hair को strength provide भी करता है lemon juice में antioxidant होने के वज़े से यह आपके hair growth को promote करता है साथ इसाथ dandruff जैसे issue को भी treat करता है तो यहाँ two table spoon आपको lemon juice add कर देना है बहुत ज़रूरी है कि आपकी जो hair है आपकी जो scalp है वो hydrate हो अच्छी तरीके से तो इसके लिए मैं ले रही हूँ curd अगर आपके बालों में बिल्कुल भी shine नहीं है अगर आपकी बाल बहुत ज़ादा dry होने के वज़े से damage हो गए है coconut oil एक natural conditioner का काम करता है hair को naturally silky smooth और shiny बनाने का एक natural तरीका है अब इन सारे ingredients को अच्छी तरीके से mix कर दीजे इसे आपको अपने scalp पे अच्छी तरीके से apply कर लेना है scalp में भी आप अप्लाई कर सकते हो और hair length में भी अप्लाई कर सकते हो वन मन्त तक ठीक है week में two days और अगर आपको ज्यादा टैनरफ का issue नहीं है तो आप week में one day ही use करना लेकिन वन मन्त तक try जरूर करना इंशाला आपको खुद असर देखने को मिल जाएगा बहुत उमीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आई को तो वीडियो को like, share and subscribe जरूर कर देना ऐसे और भी वीडियो के लिए comment section में बता सकते हो आप और मुझे इंस्टा पे भी follow कर सकते हो thank you so much for watching guys, khuda hafiz, take care and bye bye